100 करोड़ वैक्सीनेशन पर पीएम मोदी ने दी बधाई, बोले डॉक्टरों-नर्सों समेत सभी का आभार। सिंघु बॉर्डर पर एक और किसान की मौत, हार्ट अटैक बताई जा रही वजह। शिवराज सरकार का दिवाली पर बड़ा तोहफा, सरकारी कर्मचारियों को मिलेगा 8% बढ़ा हुआ महंगाई भत्ता। प्रियंका गांधी ने योगी सरकार पर बोला हमला, महिलाओं पर योगी सरकार का अत्याचार। पकौड़ी लाल कोल का हुआ था वीडियो वायरल, अनुप्रिया पटेल ने वीडियो किया जारी, वीडियो जारी कर मांगी माफी। नमस्कार, Prime Tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं उत्तर प्रदेश बुलेटिन की। पुलिस कस्टडी में युवक की मौत का मामला सामने आया है और इसे लेकर आगरा पहुंची प्रियंका गांधी ने योगी सरकार पर जमकर हमला बोला। मिशन शक्ति और महिला सुरक्षा पर सरकार को घेरते हुए मृतक की पत्नी से मिलने प्रियंका गांधी पहुंची और भावुक हो गई। प्रियंका गांधी ने कहा कि महिलाओं पर योगी और मोदी सरकार अत्याचार कर रही है। घर से परिवार के लोगों को और महिलाओं को खींच खींच कर पीटा गया है।
देखें, उनके पलंग तोड़े गए हैं, उनके कपड़े फेंके गए हैं, उनका सारा सामान निकाला हुआ है और अलमारियों में से जो उन्होंने अपनी बेटी की शादी के लिए रखा था अरुण जी के भाई ने, वो भी लेके चले गए हैं। तो ये, ये किस तरह के का देश बना रहे हैं हम, किस तरह का देश बना रहे हैं? क्या किसी के लिए न्याय नहीं है? न्याय सिर्फ, न्याय सिर्फ मंत्रियों के लिए है जिनके बेटे अपराध करते हैं, वो कुछ भी कर सकते हैं। यहाँ पे गरीब परिवार के साथ इतना अत्याचार हो रहा है, इतना अत्याचार हो रहा है और हम सब चुप रहे। सरकार चुप क्यों है? आपको मालूम है क्या कहा मुझे? कि हमें 10 लाख पकड़ा के ये सोचते कि हम चुप हो जाएंगे, हमें न्याय चाहिए।
तो प्रियंका गांधी सीधे तौर पर न्याय की मांग करती हुई नजर आई, सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि हमें पैसे नहीं न्याय चाहिए। उन्होंने कई सवाल पूछे सरकार से, कहा कि क्या सिर्फ मंत्रियों के लिए ही सरकार बनी है, मंत्रियों के लिए ही न्याय है और गरीब लोगों के लिए न्याय नहीं है। उन्होंने बताया कि किस तरह से मारपीट की गई है, घर का सामान ले गए हैं, तो तमाम चीजों का खुलासा करते हुए नजर आई प्रियंका गांधी। उन्होंने जमकर निशाना साधा सरकार पे और सरकार से कई सवाल भी पूछे, न्याय की गुहार लगाती हुई नजर आई प्रियंका गांधी। आपको बता दें कि आगरा की ये तस्वीर है जहां महिलाओं पर योगी सरकार का अत्याचार है, इस तरह की बात कही उन्होंने, जमकर हमला बोला योगी सरकार पे और महिला सुरक्षा को लेकर कई सवाल भी खड़े किए और साथ ही न्याय की मांग भी की। रामनगरी अयोध्या के रामकथा संग्रहालय में आयोजित वाल्मीकि जयंती महोत्सव में शिरकत करने पहुंचे प्रदेश के बेसिक शिक्षा मंत्री सतीश द्विवेदी ने कहा कि सरकारी स्कूलों में सरकारी अफसरों के बच्चों के पढ़ने के हाईकोर्ट के आदेश पर उन्होंने एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि इस तरह की कोई जबरदस्ती नहीं की जा सकती। उन्होंने सवाल करते हुए कहा कि क्या अफसरों, पत्रकारों और व्यापारियों के बच्चों के सरकारी स्कूल में पढ़ने से ही शिक्षा व्यवस्था में सुधार होगा? क्या गरीब, मजदूर, किसानों के बच्चे जहां पढ़ते हैं वो स्कूल ठीक नहीं होगा? वहीं सत्यार्थ भारत सेवा मिशन द्वारा आयोजित इस कार्यक्रम में शहर के कई वरिष्ठ शिक्षाविदों को सम्मानित भी किया गया। कार्यक्रम में कई प्रमुख संतों ने भी अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। तो बेसिक शिक्षा मंत्री ने कई बड़े सवाल किए। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो फैसला लिया गया था, जो बात कही गई, उसको लेकर भी उन्होंने अपना बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा कि इसके लिए किसी के साथ जबरदस्ती नहीं की जा सकती है। रामनगरी अयोध्या के रामकथा संग्रहालय में आयोजित वाल्मीकि जयंती महोत्सव के कार्यक्रम में शिरकत करते हुए बेसिक शिक्षा मंत्री सतीश द्विवेदी ने कहा कि सरकारी स्कूलों में सरकारी अफसरों के बच्चों के पढ़ने के हाईकोर्ट के आदेश पर उन्होंने ये बड़ा बयान देते हुए कहा है कि इस तरह की कोई जबरदस्ती नहीं की जा सकती है। उन्होंने सवाल करते हुए कहा कि क्या अफसरों, पत्रकारों और व्यापारियों के बच्चों के सरकारी स्कूल में पढ़ने से ही शिक्षा व्यवस्था में सुधार होगा? या गरीब, मजबूर किसानों के बच्चे जहां पढ़ते हैं वो स्कूल ठीक नहीं होगा? सत्यार्थ भारत सेवा मिशन द्वारा ये कार्यक्रम आयोजित किया गया था, जिसमें कई वरिष्ठ शिक्षाविदों को सम्मानित भी किया गया। कार्यक्रम में कई प्रमुख संतों की उपस्थिति भी दर्ज कराई गई, जिसमें इस बयान को देते हुए नजर आए शिक्षा मंत्री।
देखिए, जो निजी विद्यालय हैं, एक तो आप सबको ध्यान में होगा, कोविड लॉकडाउन के समय में जब स्कूल बंद थे, सरकार ने ये कहा था कि कोई भी फीस वृद्धि नहीं करेगा। जब स्कूल बंद थे तो कोई वाहन शुल्क और इस तरह के अतिरिक्त शुल्क नहीं लिए जाएंगे। किस्तों में शुल्क जमा करने की सुविधा दी जाएगी अगर किसी अभिभावक को कोई असमर्थता है तो। और माननीय उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा जी की अध्यक्षता में उत्तर प्रदेश वो पहला राज्य है जिसने शुल्क निर्धारण समिति बनाई। सरकार द्वारा निर्धारित शुल्क ही संस्थानों को लेना पड़ता है और कहीं से अगर किसी तरह की कोई शिकायत आती है तो संबंधित जिले के जिला विद्यालय निरीक्षक उस पर।
फतेहपुर में इस्लामिक आतंकवाद के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। बजरंग दल, विश्व हिंदू परिषद कार्यकर्ताओं ने पदाधिकारियों के साथ प्रदर्शन किया। बिंदकी के ललौली चौराहे से आतंकवाद का पुतला दहन कर बंगाल सरकार को बर्खास्त करने की मांग की गई। बंगाल सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन नारों के साथ जिहादी अराजक तत्वों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग भी की गई। बजरंग दल प्रांत संयोजक आचार्य जीत राज ने उप जिलाधिकारी के माध्यम से राज्यपाल को संबोधित ज्ञापन सौंपा। बता दें कि नवरात्र के पावन पर्व के मौके पर बंगाल में 20 गांव में दुर्गा पूजा पर बहुसंख्यक उपद्रवियों द्वारा पूजा पाठ में व्यवधान, तोड़फोड़ जैसी घटनाओं पर आरोप लगाते हुए आरोपी के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग की गई। गाजीपुर पुलिस प्रशासन के तमाम प्रयासों के बावजूद बदमाशों के हौसले पस्त नजर नहीं आ रहे हैं। ताजा मामला गाजीपुर जिले के नंदगंज थाना क्षेत्र का है, जहां एक बैंक ग्राहक से बदमाश उस वक्त जबरन दराज की चाबी लेकर पैसों से भरा बैग लेकर फरार हो गए, जब बैंक ग्राहक अपनी दुकान में झाड़ू लगा रहा था। दरअसल जिले में जिस बैंक ग्राहक को बदमाशों ने सुबह लूटा था, वही बदमाश पुलिस की सूझबूझ से धर दबोचे गए हैं। उनके पास से बुधवार सुबह ग्राहक से लूटे गए बैग भी बरामद हुए हैं। तो पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। कई अभियान चलाने के बावजूद भी अपराधियों के हौसले बुलंद नजर आ रहे हैं। पुलिस ने हालांकि बदमाश को गिरफ्तार कर लिया है। एक बड़ी लूट की घटना सामने आई है। गाजीपुर से ये मामला सामने आया है, जहां पुलिस प्रशासन के तमाम प्रयासों के बावजूद बदमाशों के हौसले बुलंद नजर आ रहे हैं। और ताजा मामला गाजीपुर जिले के नंदगंज थाना क्षेत्र का है, जहां एक बैंक ग्राहक से बदमाश ने जबरन दराज की चाबी लेकर पैसों से भरा बैग लेकर फरार हो गए और बैंक ग्राहक अपनी दुकान में उस वक्त झाड़ू लगा रहा था। जिले में जिस बैंक ग्राहक को बदमाशों ने सुबह लूटा था, वही बदमाश पुलिस की सूझबूझ से रात में दबोच लिए गए। उनके पास से बुधवार सुबह ग्राहक से लूटा गया बैग भी बरामद हुआ है। तो एक ये बड़ी सफलता कहेंगे पुलिस की, जो बैंक से लूटे हुए पैसे, जो बैंक ग्राहक से लूटे गए पैसे वापस मिल गए हैं, बरामद कर लिए गए हैं पुलिस की सूझबूझ के द्वारा।
देखिए, आज सवेरे दस बजे हमको सूचना मिली थी कि तलवल मोड़ के पास एक बैंक मित्र हैं, अवकाश बिंद। वो सवेरे आए, अपनी दुकान जैसे ही खोले और उन्होंने अपना बैग रखा था ड्राज में, फिर उन्होंने ताला लगा लिया और वो कहे कि हम अपना झाड़ू लगा रहे थे। उसी समय स्प्लेंडर मोटरसाइकिल से तीन लोग आए, एक तो बाहर स्टार्ट किए हुए खड़ा रखा था, दो लोग आए और उन्होंने उससे ज़बरदस्ती चाबी ली। चाबी लेने के बाद ड्राज खोला, उसका बैग लिया और वो चल दिए। जाते समय उन्होंने एक फायर किया। इसके बाद इस अवकाश बिंद ने उनका पीछा किया। जब वो पीछा कर रहा था उसके बाद भी उन्होंने फायर किया, लेकिन इसी बीच उसने गाड़ी का नंबर नोट कर लिया था, जो कि इकसठ ए एफ और जीरो।
आगामी त्योहार को देखते हुए पुलिस प्रशासन द्वारा फ्लैग मार्च किया जा रहा है। शांति सुरक्षा की दृष्टि से फोर्स अलर्ट है ताकि जनता को किसी प्रकार की समस्या ना हो, सभी त्योहार सकुशल संपन्न हो। उन्होंने कहा, जनता पुलिस के साथ है, हम जनता को कॉर्पोरेट कर रहे हैं, जनता हमको कॉपरेट कर रही है। Police commissioner Aseem Arun, additional commissioner Akash Kulari सहित भारी पुलिस बल सड़कों पर नजर आए। तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरह से चप्पे चप्पे पर पुलिस मौजूद दिख रही है और साथ ही पुलिस का कहना है कि पुलिस जनता के साथ, जनता पुलिस के साथ कॉपरेट कर रही है। सुरक्षा और शांति व्यवस्था को बनाए रखने के लिए ये फ्लैग मार्च निकाला जा रहा है और पुलिस की तैनाती की गई है चप्पे चप्पे पर। फ्लैग मार्च के साथ ही जनता के बीच बनी हुई है पुलिस और किसी भी असुविधा का सामना न करना पड़े जनता को, कोई अप्रिय घटना न हो, इसका पूरा ध्यान रखा जा रहा है। त्योहारी मौसम है और ऐसे में बाजारों में भीड़ काफी देखने को मिलती है, जिस वजह से पुलिस ने अब ये कदम उठाया है। लखीमपुर खीरी में शारदा और घाघरा बारिश की वजह से उफान पर है। उफान पर करीब 150 गांव बाढ़ से प्रभावित हैं। बाढ़ की सूचना पाते ही क्षेत्र में विधायक रोमी साहनी पहुंचे। बता दें कि ग्राम ढकिया में 50 ग्राम वासियों के बाढ़ में फंसे होने की सूचना है। प्रशासनिक अधिकारियों के साथ पहुंचे ग्राम ढकिया ग्रामवासियों से उच्च अधिकारियों ने वार्ता की और रेस्क्यू कर लोगों को निकाला। प्रतापगढ़ के नगर कोतवाली के चिलबिला ओवरब्रिज के पास बेखौफ बदमाशों ने लूट की घटना को अंजाम दिया। बदमाशों ने आठ लाख पचास हजार और बाइक लूट मौके से फरार हो गए। पौंटी चंडा के एफ एल दो शराब गोदाम के मैनेजर अनिल मिश्र से पिस्टल के बल पर लूट की घटना को अंजाम दिया गया। बाइक की डिग्गी में रुपए रखकर गोदाम से बैंक में जमा करने जा रहे मैनेजर से लूट के बाद बदमाश फरार हो गए हैं।
तो वहीं अब पुलिस भी मामले की जांच में जुट गई है। बदमाशों के हौसले बुलंद नजर आ रहे हैं, जहां प्रतापगढ़ में लूट की घटना को अंजाम दिया गया है। आपको बता दें कि इस घटना को उस वक्त अंजाम दिया गया जब पैसों को डिक्की में रखते हुए व्यक्ति बैंक में जमा करने जा रहा था। प्रतापगढ़ के नगर कोतवाली के चिलबिला ओवरब्रिज के पास का ये मामला है, जहां बदमाशों ने अपनी इस घटना को अंजाम दिया है और बेखौफ होकर घटना को अंजाम देकर बदमाश लूट करके फरार हो गए। बदमाशों ने आठ लाख पचास हजार और बाइक लूट मौके से फरार हो गए हैं बदमाश। पौंटी चंडा के एफएल दो शराब के गोदाम है, जिसके मैनेजर अनिल मिश्रा से पिस्टल के बल पर लूट की घटना को अंजाम दिया गया है और बाइक की डिग्गी में रुपए रखकर गोदाम से बैंक जमा करने जा रहे मैनेजर से लूट की घटना को अंजाम दिया गया है, जिसको अब पुलिस ने संज्ञान में लिया है और जांच में जुट गई है। केंद्रीय अल्पसंख्यक कार्य मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी रामपुर पहुंचे। नकवी ने बाढ़ ग्रसित क्षेत्रों का निरीक्षण किया। नकवी ने कहा कि उन लोगों को खाद्य सामग्री, दवाइयां और जरूरी चीजें उपलब्ध कराई जा रही हैं। बाढ़ पीड़ित लोगों के लिए राहत शिविर भी बनाए गए हैं ताकि लोग उनमें जाकर रह सके। जो नुकसान हुआ है उसका आकलन प्रशासन कर रहा है, उनकी मदद की जाएगी। जिन लोगों ने अपने घरों को नहीं छोड़ा है उन लोगों को भी खाद्य सामग्री भेजी जा रही है। वहीं रात दिन सुरक्षा बल, पुलिस के अधिकारी, प्रशासनिक अधिकारी, एनडीआरएफ की टीमें भी आई हुई हैं, वो भी इस काम में लगी हुई हैं। तो गार्ड बाढ़ बाढ़ से ग्रसित क्षेत्रों का मुआयना करने पहुंचे मुख्तार अब्बास नकवी। बाढ़ ग्रसित क्षेत्रों का निरीक्षण किया और इस बात का आश्वासन दिया कि सरकार द्वारा हर मुमकिन मदद दी जाएगी और साथ ही सभी इंतजाम किए जा रहे हैं, खाद्य सामग्री और साथ ही दवाइयों का उपलब्ध कराया जा रहा है। जो पीड़ित हैं उनके लिए शिविर भी लगाए गए हैं, खाने की उपलब्धता पर भी ध्यान दिया जा रहा है। तो रामपुर के दौरे पर मुख्तार अब्बास नकवी पहुंचे। बाढ़ से बुरा हाल है, कई लोग अभी भी बाढ़ में फंसे हुए हैं। रामपुर की ये घटना है जहां पे खाने के पैकेट के साथ जरूरी सामान के साथ पहुंचे और उन्होंने बाढ़ की स्थिति का जायजा लिया, लोगों को हर संभव मदद का प्रयास भी कर रहे हैं बताया और साथ ही उन्होंने कहा कि प्रशासन की तरफ से पूरी मदद की जाएगी, आश्वासन भी दिया और साथ ही जरूरी सामान मुहैया कराने का वादा किया।
सोनभद्र सांसद पकौड़ी लाल कोल के वायरल वीडियो को संज्ञान में लेते हुए केंद्रीय मंत्री अनुप्रिया पटेल ने सांसद से माफी मांगने का निर्देश दिया था, जिसके बाद इस पर पकौड़ी लाल का बयान सामने आया। वहीं इस बयान के बाद अनुप्रिया पटेल ने वीडियो जारी कर माफी मांगा और कहा कि हमारे वीडियो को तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया है, आज जो भी हम हैं स्वर्ण समाज की वजह से ही है। तो एक विवादित वीडियो वायरल आया था जिसमें वो काफी विवादित बयान देते हुए नजर आए थे मंत्री, जिसके बाद अब माफी मांगी गई है।
किसी भी धर्म या जाति विशेष के प्रति अमर्यादित भाषा का उपयोग करना मेरी पार्टी अपना दल के संस्कारों का हिस्सा नहीं है। अपना दल अपने गठन के समय से ही वंचित, शोषित और दबे कुचले वर्ग के अधिकारों के लिए संघर्ष करती आई है। एक वायरल वीडियो मेरे संज्ञान में आया है जिसमें उपयुक्त की गई भाषा अत्यंत अमर्यादित है और मेरी पार्टी उसकी घोर निंदा करती है। और हमारा मानना है कि किसी भी परिस्थिति में किसी भी जाति या धर्म विशेष के प्रति अपशब्दों का या अमर्यादित भाषा का प्रयोग नहीं होना चाहिए। मैंने अपनी पार्टी के माननीय सांसद जी को निर्देशित कर दिया है कि वे अपने अनुपयुक्त और अमर्यादित भाषा के लिए तत्काल।
सोनभद्र में 17 जुलाई 2019 में हुए उम्भा कांड की पीड़िता आदिवासी महिला किस्मत को विधानसभा चुनाव का टिकट मिल सकता है। बता दें कि जमीनी विवाद में साल 2019 में हुए नरसंहार में घोरावल विधानसभा क्षेत्र के उम्भा गांव में कुल 11 लोगों की मौत गोली लगने से हुई थी। आदिवासी महिला किस्मत के भाई की भी इसी कांड में मौत हो गई थी। नरसंहार के बाद जब प्रियंका गांधी सोनभद्र पहुंची थी तो किस्मत ने उनकी आवभगत की थी और किस्मत के घर भी प्रियंका गांधी के जलपान किया था। वहीं अब दो सालों के बाद किस्मत का नाम फिर से सुर्खियों में है, क्योंकि प्रियंका गांधी ने बीती 19 अक्टूबर को लखनऊ में हुई प्रेस वार्ता में किस्मत देवी का नाम लिया था। तो ऐसा आकलन किया जा रहा है कि उन्हें अब टिकट मिल सकता है। मुरादाबाद जनपद के मूढ़ापाड़े थाना इलाके में मुरादाबाद लखनऊ हाईवे पर कोसी नदी का पानी आ गया था, जिसके चलते हाईवे पर वाहनों की आवाजाही पूरी तरीके से बंद हो गई थी। कई वाहन बाढ़ के पानी की चपेट में आ गए थे, जिसमें बाढ़ के पानी में फंसे लोगों को जिला प्रशासन की मदद से रेस्क्यू करके बाहर निकाला गया था। लेकिन अब कई घंटे बीत जाने के बाद स्थिति सामान्य होने लगी है। हाईवे पर आया कोसी नदी का पानी धीरे धीरे उतरने लगा है। हाईवे पर वाहनों की आवाजाही जिला प्रशासन द्वारा शुरू कर दी गई है। वहीं घंटों से फंसे यात्री अपने अपने स्थानों पर वापसी कर रहे हैं। जिला प्रशासन द्वारा कई टीमें कोसी नदी के पास लगाई गई हैं, जो लगातार जल स्तर की मॉनिटरिंग कर रही है। वहीं जब राहगीरों से बात की गई तो राहगीरों द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि घंटों से वो लोग कोसी नदी के बड़े जल स्तर की वजह से फंस गए थे, लेकिन अब जल स्तर सामान्य होने लगा है, जिसके बाद हाईवे पर वाहन दोबारा चलना शुरू हो गए हैं।
देखिएगा जी, मैं यहाँ से लगभग साढ़े चार या पाँच बजे के दरमियान इधर से गुज़रा था मैं, तो स्थिति बहुत ही ज़्यादा नाजुक थी, बहुत ही ज़्यादा मेरे घुटनों तक पानी भरा हुआ था और मैं वहाँ से अब लगभग दो घंटे के बाद वापसी कर रहा हूँ। तो अब मैं देख रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के शुक्र से पानी का काफ़ी बहाव ठहराव हुआ है, पानी उतरा है काफ़ी। और मैं आई प्रशासन से गुजारिश कर रहा हूँ कि जहाँ तक हो सके वो ट्रैफिक को कंट्रोल जैसे सुबह से किया उन्होंने प्रशासन ने, ऐसे ही आगे भी करते रहें। और।
उत्तर प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। आप बने रहिए Prime Tv के साथ।